Hello and welcome again students. हमने इससे पहले chapter number six class fifth का चैप्टर नंबर सिक्स जो टॉपिक था Robinson Crusoe, उस चैप्टर को पढ़ा था। उसमें हमने देखा था, उस स्टोरी में हमने देखा था कि किस तरीके से एक व्यक्ति होते हैं Robinson Crusoe, वो शिप में जा रहे होते हैं और उनकी शिप किसी आइलैंड में फंस जाती है, मतलब ख़राब हो जाती है, डूब जाती है, तो वो वहीं बहुत सालों तक रहते हैं। और उसमें ये बताया गया था जब वो एक दिन अपने शिप के पास जाते हैं, समुद्र के पास जाते हैं, तो रेत में उन्हें एक पैर का निशान मिलता है, फुटप्रिंट मिलता है, तो उसी की खोज वो करते हैं कि ये किसका है। पहले तो वो डर जाते हैं कि कोई और ना हो यहाँ और मुझे मार ना दे देखते हुए, तो वो अपने केव में भाग के चले जाते हैं। और फिर बहुत दिनों के बाद जब उनका डर थोड़ा कम हो जाता है तो वो उसकी खोज करने के लिए वहाँ आते हैं कि आखिर ये फुटप्रिंट किसका था। जब वो वहाँ आते हैं अपने पैरों से, उसको उनको डर भी था कि कहीं ये उन्हीं का ना हो जिससे वो डर रहे हैं। तो जब वो अपने पैरों पैरों को उस उससे मिलाते हैं तो आ, उनके पैर छोटे होते हैं और वो बड़ा सा निशान होता है, तो फिर से वो डर के वापस चले जाते हैं। यही था डिस्कवर ऑफ फुटप्रिंट। तो इसमें हम आज क्वेश्चन आंसर विद सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन आंसर्स स्टार्ट करते हैं जो कल आपको असाइनमेंट में भी मिले थे। क्वेश्चन नंबर वन है चूज़ द करेक्ट आंसर. इसमें से कुछ ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसमें से करेक्ट आंसर आपने चूज़ करना है। नंबर वन है Robinson run back to his home as fast he could because he, मतलब वो दौड़ के घर को क्यों गए थे ये पूछा गया है। वॉज रेसिंग, रेस लगा रहे थे, वॉज एफ्रेड, डर के मारे, was in a hurry to go to home, या तो उन्हें जल्दी थी घर जाने की, वो क्या हो गए थे, डर गए थे, तो हमने वॉज एफ्रेड पे उसे टिक कर रखा है। He could not sleep because, वो क्यों नहीं सो पाए, क्योंकि his thought savages had come from the mainland, उन्हें लगा कि कोई व्यक्ति मेनलैंड में आया है और वो डर की वजह से सो नहीं पाए। थर्ड क्वेश्चन है where was Robinson Crusoe, Robinson Crusoe कहाँ थे? ऑन अ बोट, बोट में थे, इन अ टाउन, टाउन में थे, या फिर अलोन ऑन एन आइलैंड, कहाँ थे? Alone on an island, island में थे। तो हमारे टिक द ऑप्शन कंप्लीट हुए। नाउ सेकंड है the word in the sentences are jumble. Jumble means होता है एक सेंटेंस आपको दिए हैं उसमें से वर्ड आगे पीछे करके दिए हैं, मतलब आपको उसे रीअरेंज करना है। Write them in order, one is done for you. अब देखो इसमें क्या है, कुछ सेंटेंस आपको दिए गए थे लेकिन वो क्या थे, डिसमिस थे, उनके वर्ड्स अलग अलग दिए गए थे, तो आपको उसे रीअरेंज करना था, जंबल वर्ड दिए गए थे। तो आई होप आपने किया होगा, अगर नहीं किया हो, समझ ना आया हो तो आप ये आंसर शीट देख सकते हैं, वर्कशीट। फर्स्ट है, देखो सेंटेंस ये है, alone was not Robinson an island on, कोई मीनिंग होता है? बिल्कुल नहीं होता है, तो सेंटेंस नहीं बना इसका, क्योंकि सेंटेंस क्या होता है, जिसका कंप्लीट सेंस हो गई, है ना? तो हमने इसको रीअरेंज किया और हमने बनाया Robinson was not alone on a on a island ठीक है? तो ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट है वॉज़ आइलैंड द इनहेबिटेड तो इसका आंसर इसका रीअरेंज किया हमने द आइलैंड वॉज़ इनहेबिटेड वहाँ कोई नहीं रहता था। नाउ नेक्स्ट है foot print so someone this belongs कोई मीनिंग नहीं होता है तो इसका आंसर हमने बनाया this footprint belong to someone ये किसी का फुटप्रिंट है, ठीक है? इसके नेक्स्ट हम आते हैं। नेक्स्ट था I around me looked I looked around me इसका आंसर हमने लिखा I looked around me उसके बाद नेक्स्ट है I went to toward footprint large कोई मीनिंग नहीं होता है। इसका भी हमने मीनिंगफुल बनाया, इसे लिखा I went toward the large footprint ठीक है? <clears throat> तो हमारे रीअरेंजमेंट जो थे वो भी कंप्लीट हुए। उसके बाद आते हैं क्वेश्चन आंसर्स में give answer the following question यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं, आपको उनके आंसर्स लिखने हैं करेक्टली ठीक है? तो फ़र्स्ट क्वेश्चन आपका था what made Robinson Crusoe think that the print on the ground was a footprint अब उन्हें, उसे कैसा, देखो Robinson Crusoe ने तो सिर्फ़ सैंड पे एक प्रिंट देखा था ना तो उसे कैसे लगा कि वो फुटप्रिंट है? कैसे लगा था? उसने क्या देखा था? भाई फुट के जो हिल्स होती हैं टोज़ होती हैं, उसको मतलब उसकी उसकी ड्रॉ से उसे पहचान लिया था, उसको देख के। तो उसने क्या देखा? देखो आंसर लिखा है हमने, Robinson Crusoe thought so because it had every part of a foot, toe, heel etcetera. वो क्या था? एवरी पार्ट क्या था? फुट, टो का था, ठीक है? फुट, टो एंड एक्सेट्रा जो पार्ट होते हैं हमारे पैर के, जो फुट के पार्ट होते हैं, वो सब था, इसलिए उसने आ, सोचा कि ये पैर का निशान है, पता चल गया था उन्हें। नाउ सेकंड क्वेश्चन है why was Robinson afraid when he looked at the bushes and tree bushes and tree को देखकर वो डरने क्यों लगा? रॉबिन्सन वॉज़ एफ्रेड because देखो वो क्यों डरे? He mistook every bush and tree क्योंकि वो बहुत डर गए थे, है ना? तो every bush and tree to be a man following him Robinson was afraid because he mistook mistook every bush and tree to be a man following him अब वो बहुत डर गए थे, उन्हें लगा कि यहाँ कोई है तो उन, उन्होंने क्या सोचा, जैसे ही वो दौड़ रहे थे तो हर बार वो आगे पीछे देख रहे थे, हर दो तीन कदम चलने के, दौड़ने के बाद। तो उन्हें लगा कि वहाँ की हर झाड़ियाँ, बुश मीन्स होता है झाड़ियाँ एंड ट्री मीन्स पेड़, झाड़ियाँ और पेड़ उन्हें क्या लग रहे थे, आदमी की तरह लग रहे थे जो उन्हें फॉलो कर रहा हो, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन, फिर नेक्स्ट हम क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट था why did Robinson pray when he saw the footprint footprint को देखकर उसने क्या प्रे किया रॉबिन्सन ने, क्यों प्रे किया?
Robinson thought that it was the footprint of a savage. उसको लगा कि ये फुटप्रिंट किसी सैवेज का है। He become afraid that the savage would come to him with other savage savages and kill him and therefore he began to pray for his safety. अब वो क्या करते हैं, उन्हें लगा कि ये फुटप्रिंट किसी सैवेज का सैवेज का है और मतलब कोई बाहर के व्यक्ति का है जो घूमते हैं उनका है, और अब उन्होंने मेरे बारे में तो पता, अगर मुझे देख लेंगे तो अपने साथियों को बहुत सारे सैवेजेस को लेके मुझे मार डालेंगे, तो उन्हें अपनी सेफ्टी के लिए प्रे कर रहे थे वो, ठीक है। Why was Robinson Crusoe sure that it was not his footprint? वो क्यों श्योर थे? क्योंकि फुटप्रिंट तो किसी इंसान के भी हो सकते हैं ना, रॉबिन्सन के भी हो सकते हैं, तो वो श्योर क्यों थे कि वो फुटप्रिंट उनके नहीं है? देखिए, Robinson Crusoe was sure that it was not his footprint because he had not come to this part of the beach in a long time. अब बीच के उस पार्ट में जहाँ पे फुटप्रिंट मिला था उस पार्ट में वो बहुत लंबे समय तक नहीं आए हुए थे, बहुत लंबा समय हो गया था, उन्होंने वहाँ वो, वो वहाँ आए हुए नहीं थे, तो उन्हें पह-, लग गया था कि ये फुटप्रिंट उनके तो नहीं हो सकते क्योंकि इतने टाइम की तक तो फुटप्रिंट रह नहीं सकते हैं, ठीक है। तो हमारे जो क्वेश्चन आंसर थे वो कंप्लीट हुए। I hope आप लोगों को समझ आए होंगे एंड आप लोग इसे घर में नोटबुक में नोट करें। अब हम नेक्स्ट इसके बाद मिलेंगे, क्वेश्चन आंसर सॉल्यूशन हो गए हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे चैप्टर नंबर सेवन में, जो हमारा यूनिट फोर का फर्स्ट चैप्टर होगा, जो एक पोएम है उसे हम रीड करेंगे नेक्स्ट डे। सो स्टूडेंट्स, आप भी इसे नोट कीजिएगा घर में सही तरीके से, विदाउट मिस्टेक के नोट कीजिएगा एंड अपने होमवर्क की जो, अम, ग्रुप है उसमें सेंड कीजिएगा। Okay okay students, thank you.